कुछ लोगों का ऐसा मानना है कि जीवन जूट से कठिन हो जाता है और सत्ते बोलने वाले के रास्ते कठिन होते हैं ऐसा लोगों का मानना भी है और वो धरना भी बनाए बैठे हैं ऐसी क्योंकि लोगों के दिमाग में एक चीज खुसा दी गई कि जूट बुरा होता है और जो चीज बुरी हो उसको लोग कैसे अच्छा समझ ले कैसे उसके लिए लोग ये कह दें कि हाँ ये तो अच्छी चीज है लेकिन उसके बावजूद एक बात सपष्ठ है कि चीजें उस हिसाब से ना चलें कभी भी जिस हिसाब से आप चलाना चाहते हैं ना तो जूट अपने पक्स में गलत हो सकता और ना ही सकते अपने पक्स में कभी गलत हो सकता दो पहलू है जिन्हें बोलना आउशक रूप से मैं कहूंगा कि जरूरी है जरूरत जूट की भी है जोकि अगर ऐसी जरूरत ही नहीं पैदा होती तो फिर जूट कई जोट की जा उत्पत्ती है वो भी नहीं होती किसी चीज का बनना उसके दोस और उसके गुंट्डोनों ले कर आता है लोग गुम्रा करते हैं कि नहीं जूट सिर्फ और सिर्फ लोगों के गुम्रा करने के लिए होती है मैं नहीं कहूंगा मैं कहूंगा कि हर एक चीज की उत्पत्ती दोनों तरह से होती है उसमें स्वार्थ भी चुपा होता है और उसमें परमार्थ भी चुपा होता है देखना ये है कि कहां पर हम सही है इसके बारे में अपने विचार कमेंट सेक्शन में जुरूर लिखिए